नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, रिया चक्रवर्ती का होगा नार्को टेस्ट, सीबीआई और एनसीबी की टीम ने कर दिया साफ। जी हां, आपको बता दें सुशांत केस में अगर अभी तक सबसे ज़्यादा किसी के ऊपर शक किया गया है ना दोस्तों, तो वो रिया चक्रवर्ती ही है। रिया चक्रवर्ती को लेकर ये किया जा कहा जाता है कि रिया चक्रवर्ती की ही वजह से आज सुशांत सिंह राजपूत इस दुनिया में नहीं हैं और ऐसे में उम्मीद कर सकते हैं कि रिया चक्रवर्ती को लेकर एक बार फिर से आने वाले दिनों में दोस्तों जांच होगी। और ये भी दावा किया जा रहा है कि रिया चक्रवर्ती को जल्द ही सीबीआई की टीम और एनसीबी की टीम नार्को टेस्ट के लिए बुला सकती है और उसके बाद रिया चक्रवर्ती को अगर वहां पर रिया चक्रवर्ती से सवाल जवाब होता है और रिया चक्रवर्ती फंस जाती है तो उसे जेल में डाल दिया जाएगा। कुछ गंभीर सवाल रिया चक्रवर्ती से पूछे जाएंगे, जिसमें सबसे गंभीर सवाल होगा कि क्या रिया चक्रवर्ती ने ही सुशांत सिंह राजपूत को मारा। इसके अलावा और भी कई महत्वपूर्ण सवाल होंगे, उसमें से सबसे महत्वपूर्ण सवाल तो यही होगा कि क्या रिया चक्रवर्ती को पता था कि सुशांत सिंह राजपूत के पीछे कुछ लोग पड़े हुए हैं? क्या रिया चक्रवर्ती ने सुशांत को धमकी दिलवाई? क्या रिया चक्रवर्ती की फैमिली को सारी बातें पता थी कि रिया चक्रवर्ती सुशांत का कैसे फ़ायदा उठा रही है? ये तमाम तरह के बड़े सवाल सीबीआई और एनसीबी की टीम नार्को टेस्ट में पूछ सकती है और यही सुशांत सिंह राजपूत के फैंस की भी डिमांड है कि रिया चक्रवर्ती का हर हाल में नार्को टेस्ट होना चाहिए, यानी लाई डिटेक्टर टेस्ट होना चाहिए। लाई डिटेक्टर दोस्तों एक ऐसी तकनीक है जिसमें जो जिसके ऊपर शक होता है, जो मुजरिम होता है, उसको कई तरह के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से जोड़ा जाता है और फिर पता किया जाता है कि वो सच बोल रहा है या फिर झूठ, और इस तरह से सारी सच्चाई सामने आ जाती है। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।